असलाव अलेकुम वेलकम टू माय चैनल आज मैं बना रही हूं चिकन फुल लेग जिसके लिए चाहिए अद्रक लेसन हरी मिर्ची का पेस्ट धाई चाट मसाला जीरा पाउडर नमक हल्दी पाउडर फूट कलर चॉप्ट कॉरिएंडर लेमन जूस ब्लैक कपर पाउडर और फुल चिकन के लेक्स चार अब चिकन के लेक्स और ब्रेस्ट दोनों में से कोई भी ले सकते हैं या दोनों ले सकते हैं अब आप मैं बनाउँगी इसका बैटल जिसके लिए चाहिए चार डेबल स्पून अतरक लसं हरी मिर्ची का पेस्ट ये देड़ किलो है इसके लगेगा चार टेबली स्पून और पाव किलो धाई हाफ टी स्पून धाई हल्दी एक टी स्पून भरके जीरा पाउडर एक टी स्पून लेवल चाट मसाला एक टी स्पून लेवल ब्लेक पेपर पाउडर एक बड़ा लेवन जूस नमक अपने टेस्ट के हिसाब से मैं एक टी स्पून दाल रही हूँ चॉप्ड कोरियंडर अगर एक किलो चिकन है तो तीन टेबल इस्पून और अगर हाफ केजी है तो दो टेबल इस्पून इसको अच्छे तरीक से मिक्स कर लियू मैंने अब मैं इसमें दालो गए दो ड्रॉप क्रेम फूट कलर इसको मैं अच्छे तरीक से मिक्स कर लियू अब इसको मैं चिकन पर अच्छे तरीक से लगा दूंगी अब मैंने इसमें पूरा मसाला मिक्स कर दियूं लेकिन मैं डेरेक्ट बना रही हूं लेकिन आप इसको मैरेनेट होने के लिए एक घंडा जरूर रखना या जितना हो सके उतनी ही देर रखना इसला प्रेम हो जाएगा अब मैं इसको डेरेक क्रटै कर दूंगी और ऑब मैं इसमें सींगल सींगल पीस फ्राइक करंगी कि यह बड़ा पीस है तो यह पकने के लिए थोड़ टाइम लगएगा अगर मैं फास्ट फ्लेम पे बनाऊंगी तो यह जल जाएगा इसलिए स्लो फ्लेम के इसको में फ्राय करूंगी जब एक साइड अच्छे तरीके से फ्राय हो जाएगा फिर मैं इसको टर्न करूंगी लगए यह एक साइट से हो चुका है तो मैं इसको पीण करूंगी ई इसको पंप लेए जब़ा पुम्टोल लागत अब यह दोनों साइड से फ्राय हो गया हो मैं इसको निकाल दूंगी और अपने चारों पीसे इससी तरीके से फ्राय कर ल कुर गींगी अब मेरे रेसिपी कम्प्लीट हो गई है पूरी अच्छी तरीके से फ्राय हो गई है आप इसे किसी भी चीज़ करें डाल और प्राठा नान इसके साथ आप सर्फ कर सकते हो लेकिन याद रखना है इसकी कुकिंग इंकम स्लो करना फास्ट नहीं करना वरना अंदर से एक अच्छा रह जाएगा थोड़ टाइम लगेगा पर यह अच्छी रेसिपी अच्छा करना झांब तक यू